ननमने पेंजियादाई, पुर्वा दआउ नलेंज दाई, फलड़ापेइन, पर्शशापेइन, सजोड पेइन, गंगार पेइन, मावाना सलगांगरा तुन हेद किसीकुन मे कुन सेवा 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 जवार किया तुना इत फेस्बुक लाइब ते वा तोड और अनि केंजे वाड़े मावा बाबा लाड़ा आवा लाड़ा सांगो एना सेलार तम्मू तुम भी सेवा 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 जोड़ किया तो ना मैं दीपशी का मरावी GSU इंडिया के तरफ से आज इस फेस्बुक लाइब में आप सभी के सामने अपने विचार व्यक्त करना चाहूंगी सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहूंगी सगसागूम आदिम समाजिक संस्था की अध्यक्ष महोदे जैपालसिं कड़ोपे जी का वह समस्त कारकार्णी का जिनों ने यह कायक्रम आयोजित किया वह हम जैसे युवा और भी चिंतनकार और भी महान चिंतनकारों को मौका दिया इस संगोष्टी में भाग लेने का आप सभी को पुना तह दिल से सेवा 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 जो आए आज हम इस पोला पड्डूम और सियारी पड्डूम के बारे में बात करना चाहेंगे मुझे जादा अनुभव तो नहीं है लेकिन जितना भी है मैं आज आप लोगों के सामने अपने कुछ विचार व्यक्त करना चाहूंगी मुझसे कुछ गल्ती हो जाएगी तो अकरिप्या मुझे माफ करिएगा और मैं आज यहाँ पर कुछ सिखाने नहीं सीखने आई हूँ तो बस अपना मार्ग दर्शन हमेशा ऐसे देते रहेगा सबसे पहले मेरे मन में एक सवाल उत्पन होता है कि आखिर हमें 30 तोहरों की आविशक तक क्या पड़ी आखिर क्यू हम ये 30 तोहर मनाते हैं समाज की स्वाभिमान की गरिमा को अजर अमर रखने बनाए रखने के लिए पावन पड़ुमों को सदैव ही बहुत बड़ी भूमिका रही है यही वह परंपरा हैं जिसे जुड़कर व्यक्ति समाज में समरस्ता का संचार कर समाज को संगठित वह सशक्त करता है पावन पड़ुम व्यक्ति में चेतना उत्साहा उमंग आत्मसम्मान वा आत्मविश्वास को कभी सुप्त नहीं होने देता और संपूर स्वत भाव के साथ भयमुक्त करता है समाजिक एक्ता एवं समाजिक सशक्तिकरन की दिशा में पावन पड़ुमों के प्रती जागुप्ता लाने के उद्देश के लक्ष से लक्ष को सर्वोच प्रात्मिक्ता देते हुए आज हम इस फेस्बुक लाइफ के माध्यम से चर्षा करेंगे आज का जैसे आप सभी को टॉपिक पता है कि आज हम सी आरी पड़ुम और कोला पड़ुम के बारे में बात करेंगे अपने विचार व्यक्त करेंगे तो मैं सियारी पड्डूम के बारे में थोड़ा संचिप्त में अपनी बात रखना चाहूंगी, क्योंकि मुझे जादा नौलेज है नहीं सब चीजों के बारे में, तो मुझे माफ करिएगा अगर मुझसे कोई गलती हो जाएगी तो, सबसे पहले हम देखेंगे कोयं पुनेम में दो सीजन में अपने तिवहार मनाते हैं पुनलवंजी पड़ूम तक हमारे तिवहार चलते हैं इसमें एक गौर करने वाली बात यहा है, कि हमारे जितने भी सियारी में तवार आते हैं, उन्हें हम पड्डूं कहते हैं, जो पागुन कहते हैं, जो पूर्णिमा के दिन आते हैं, तो यह चीज है, तो हम बात करेंगे सियारी पड्डूं की, तो सियारी पड्डूं की जो संजोरी बिद्री मैं संचित में रखना चाहूंगी बिद्री याने विदेरना मतलब बिखेरना तो इसमिर तात्त पर है कि जब आसाड के जो महीना लगता उसके स्टार्टिंग में जो असाड के स्टार्टिंग में गाओं के सबी लोग अपने घर से जिस भी फसल की बीज वो एक खट्टा करते हैं अपने थोड़ा थोड़ा और एक जगह पे पूरे गावल एक खट्टा होते हैं वहां का बैगा फिर एक खूट बनाता है साइन जो रहता है उस खूट में वो फिर उसका गोंगो करता है उसका गोंगो करता है ताकि जो आने वाली फसल है उसको अच्छा मतलब बोल सकते हैं कि एक जो हम अच्छी हो ताकि हमारा फसल अच्छा हो किसान कुछ हो और सभी लोग कुछ हो तो हम वो बिद्री में उस उस बीच का गोंगो करते हैं ताकि हमारी आने वाली फसल अच्छा से उपजाओ हो उसके बाद जो बैगा होता है वो एक थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन देता है कि हमें कैसे बीच बोना है खेत में वहीं थोड़ा सा बनाकि कैसे उसमें पैलो से काम करवाना है खेत वो करना है जोतना है और कैसे हमें पशु पक्षियों से बचाना है यह सब का डिस्क्रिप्शन हमें बिद्री में बैगा दवरा गाउ के लोगो को बताया जाता है तो यह है बिद्री बिद्री के बाद हम आगे चलते हैं असाढ के महीने में ही बीच में आखाडी आता है जिसमें हम अखेर क्याना या खूट गोंगो जिसमें हम अपने कीला मुट्वा और चूट जितते भी हमारे खूट यहां पर पाय जाते हैं जिनने हम scientifically बोला जायत तो ग्लासिपिकेशन ज जाता है जैसे कि चार पैर वाले या आठ पैर वाले इन जो धो हमारे जो है उनका हम करते हैं और यह जिति का तयों हार मनाते हैं जिसे आजकल हिंदी में लोग घ्रेलीय आमावस भी कहते हैं तो आखिर ये जीवती है क्या, ये जीवती में हमारा कौन सा मिजान चुपा हुआ है, मैं संचिप्त में अपनी बात रखना चाहूंगी, जीवाता जाडी गोंगो कियाना, मतलब हम एक नए जीव का उस टाइम पे उस समय उस जीवती के दिन हम उस जीव का गोंगो करते हैं, जैसे कि हम देखते कि हम यूमन्स में जैसे कोई न्यूबर्न बेबी होता है, तो हम उसका सेलिब्रेशन करते हैं, वैसी उसी तरह हम जब जो नया फसल जो हमने बिदरी के टाइम पे जो बीज बोए हैं, वो बीज के, वो बीज जब अंकुर आने लगते हैं उसमें, वो ज क्योंकि हम इसलिए मना दें क्योंकि हम उस फसल के विला हम जीवित रही नहीं सकते, वो फसल जो हमें जिन्दा रखती है, जो हमें जीवन देई रहती हैं, उसका सेलिब्रेशन अपने कोया पुनेमी पढ़्डूम जीवती के माध्यम से करते हैं, उसी में जीवती हमारा उ जिसमें रहता है कि छोटा गोटूल जिसमें हमारे भूंका मुट्वा, जो हमारे वहां की गोटूल के बच्चों को पार्ट पीडा का मिजान बताते हैं, और पार्ट पीडा के मिजान में वो उन लोग को समझाते हैं कि किस तरीके से हमें आगे चलकर अपनी जीवन शैली पूर्स बोशम्रे करने हैे व्यातीत करने किसे किसे में करना है किसे किसे परसमय पहले मिजान सहे हमstrong के दिकिती में कि्या थे इंक हुआ हमारा पहला मिजहन आता है जीपतिव में उसके बाद मेददेखे के जएा सिर्ध जैसे कि हम finalmente लाउँया सबते है वारिश बहुत होने लग जाती है तो हमारे जो पुर्खे थे उनने ये बहुत अच्छी मतलब टेक्नीक निकाली कि बारिश के टाइम में खीचर्ड या बहुत चारे साब बिचु बहुत चारे प्रकार के खीडे मकोडे निकलते हैं तो उनसे बचने के लिए उनने गेडी का इन्वेंशन किया ताकि हम गेडी में चलके आराम से कहीं पे भी जा सकें ना हमें कुछ चीज की दिक्कत होगी ना हम खीचर में फसेंगे ना हमें कोई साब बिचु काटेगा तो जहां तक मेरा मानना मैंने अपने मतलब बड़े लोगों से सुना है कि गेडी इसलिए ही इन्वेंट की गई थी ताकि हम बच सकें किसान रहता है वो अपने को पूछ ताकि वो आने वाली वाली फसल के समय उनका ड्रू कमें रहेगा वे अच्छे से हेलप करने उनको महोई को लड़ो कि लाएगा उनको अच्छे से गों-घो करेगा तो यह हमें जीवती में देखने को मिलता है यह जीवती में एक चीज और जो हमारा 30 दिन का पूरा जीवती रहता है उसमें बीच में जो रक्षा बंदन आता है रक्षा बंदन के दूसरे दिन हम खुजली भी देखते हैं जिसमें वो गेऊ को बोते हैं टोपनी में वो अपने उसमें नहीं है वो भी हमें देखने को मिलता है उसको फिर रक्षबंदन की दूसरे दिन सिराय जाता है फिर जो उस अमावस जीवती अमावस से लेकर जो दूसरा अमावस आने वाला रहता है वो अमावस के दिन हम अपन पोला-pattum मतलब नए फूल का आना वहाँ उला पड़ुम् जीफती के तरह ही एक सेलिब्रेशन ही है जब जीफती में जो खेती कर लेते हिए जो पूरा फसल पुरा पूरा मुझे पता नि इनदी ना तो जो फुरा आपना जोत लेते हैए वो उसके बाद जो पोला के दिन जब नया फूल उनके फसल में आता है वो पिसान उस चीज को सेलिब्रेट करता है क्यों सेलिब्रेट करता है क्योंकि उसकी फसल उपजाओ हो चुकी है अब उसके फसल में नया फल लगेगा, नया जीव उत्पन होगा, नया फसल आने वाला रहेगा तो वो पोला में उस चीज को सेलिब्रेट करता है और अपने बैलों को खासकर बैलों को बैलों की वो उस दिन लो गोंगो करता है उनको धन्य बाद देता है कि उनके चलते आज उसकी फसल इतनी उपजाओ हो गई आज उसके फसल में नया फूल आ गया जाए गउख एक चीजों के पकवान बनते हैं जो पहले हम अपने बैलो को खिलता है और उसके बाद वो खुद से को खाता है और उस दिन उनकी थोड़ी सी रेज जैसे होती है तोरत लगा देते हैं पूरे गाउवाली एक जगह अपने बैलो के जोड़ीयों को इक खटा कर ल बहुत सारी आसी प्रतिक्रिया होती है जो इस पोला के दिन हमें देखने को मिलती है वहीं पोला के दूसरे दिन नारबोद आता है जिसमें हम देखते हैं कि जो गेडी होती है उसको सिराया जाता है क्योंकि उसका जो टाइम रहता है वो उस फैंग तक खतम हो जाता है और उस तॉट शानियों के लिए जंगल जाते हैं कि वहां सब्सक्राइब कि भाइन कोयापुनयमी लोड़ी कार्ष बादा उन्षानिया . वह कोईतोडियन कोयकोनेवी समाज में, हम को नारबोथ के दिन जो मारे बैगा है और खिला मुठवा है वह उस दिन वो दवायां जंगल में ढूंते हैं वह लेका आते हैं। सोचे कि वह काया फैरे हमारी कोईतोडियन व्यास्ता कितनीं अच्छी है! कि हम जो साइन्स अभी तक जो मेडिसन्स नहीं ले पाया या जो उसको एंटिबियोटिक्स नहीं मिल पाया वो हमारे कोई तोड़ियन व्यवस्ता में बहुत पहले से ही है तो यह देखिए और उसी दिन मुझे एक और व्यवस्ता मिजान का पता चला कि खुजली जिसमें मु मुझे ज्यादा नहीं पता लेकिन उसको भी नारबोद के दिन सराया जाता है अभी और भी वक्ता आएंगे वो जबूर इस चीज के बारे में आपको बताएंगे तो मैं इसी के साथ अपनी विचारों को यहीं पर विराम देना चाहूंगी और आप लोगों को बहुत कि अनुभव नहीं है तो जित्ता अनुभव था आपसे यहां शेयर किया है और मैं पुना धन्यवाद देना चाहूंगी मेरे GSU इंडिया का जिनोंने मुझे यह प्लाटफॉर्म में आने का मौका दिया और वहीं सगासगुम आदिम समाजिक संस्था का जिनोंने यह संगो सेवा विदार्ता सेवा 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 चाहे